आप सभी दर्शकों को नमस्कार। आप देख रहे हैं V.K.CREATOR यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भूतपूर्व सैनिक के बच्चों को एवं जो सर्विस कर रहे हैं जवान, उनके बच्चों को प्रधानमंत्री Scholarship Yojna मिलती है। इस योजना के तहत एक कट ऑफ जारी की जाती है। इस कट ऑफ में वो मार्क्स इंक्लूड किए जाते हैं जो आपने इससे पूर्व में जो भी एग्ज़ाम दिया है, जैसे कि आपने कोई ग्रेजुएशन की है तो आपको ग्रेजुएशन के नंबरों के आधार पर यह scholarship दी जाएगी। तो हम जानते हैं कि इस scholarship के तहत कितने मार्क्स की कट ऑफ गई है और कितने बच्चों को ये scholarship मिल पाई है। तो चलिए हम बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। आपको सबसे पहले केंद्रीय सैनिक बोर्ड की वेबसाइट पर आ जाना है। जैसे ही आप केंद्रीय बोर्ड की वेबसाइट पर आएंगे, आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, PMSS merit list for academic year 2021 and 22। इसके लिए आप इस पीडीएफ को पहले डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए हम बिना देरी के इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड, डाउनलोड करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है और आपको डाउनलोड करके इस पीडीएफ को ओपन कर लेना है। तो चलिए हम इस पीडीएफ को ओपन कर लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि merit list of Pm Scholarship scheme for academic year 2021 and 22 के लिए। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना एप्लीकेशन नंबर देखने को मिल जाएगा, आपका नाम और आपका जेंडर और आपने किस कैटेगरी से अप्लाई किया है और आपने किस कोर्स के लिए scholarship के लिए अप्लाई किया है। उसके बाद आपको यहाँ पर आपकी जो परसेंटेज है वो दिखाई दे रही होगी कि किस परसेंटेज पर इस बच्चे को सेलेक्ट किया गया है। आप अपना नाम सर्च करके यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपको कोई scholarship अलॉट हुई है तो आपको ना आपका नाम इस लिस्ट में मिल जाएगा। हम यहाँ पर देखेंगे कि कितने बच्चों को यहाँ पर scholarship मिल पाई है। टोटल बच्चों को नीचे देख सकते हैं, यहाँ पर आपको 5500 बच्चों को ये scholarship दी गई है। आपको यहाँ पर लास्ट में देखने को मिल रहा होगा कि लास्ट में इस बच्चे के 70.04% अंक थे। इन अंकों के आधार पर इस बच्चों को सेलेक्ट किया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा परसेंटेज यहाँ पर जाती है और कितने कम बच्चों को ही ये सेलेक्ट करते हैं।
यहाँ पर आपको अपना नाम सर्च करना है तो आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं एक सर्च बार दिया हुआ है, आपको इस सर्च बार पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च बार पर क्लिक करेंगे आपके सामने सर्च बार ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर अपना नाम फिल करना है, जो नाम आपने अपना एप्लीकेशन में फिल किया था, और अपना नाम यहाँ पर फिल करके आप चेक कर सकते हैं कि आपको scholarship मिली है या नहीं। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।